Hello dear students, welcome to the English classes of Sajid sir. Dear students, आज की क्लास ट्वेल्थ EnglishLiterature के स्टूडेंट्स के लिए रहने वाली है और आज की क्लास में मैं आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर के आया हूँ जो आपके बोर्ड एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। स्टूडेंट्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे चाहूँगा कि आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों में शेयर कर दीजिए। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। तो स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में मैं केवल क्वेश्चन बताने वाला हूं। अगर आपको EnglishLiterature से संबंधित और वीडियो चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स के अंदर ज़रूर लिखिए। तो आज की वीडियो में मैं दोबारा बताता हूं, केवल क्वेश्चन बताने वाला हूं। अगर आप चाहोगे तो नेक्स्ट वीडियो के अंदर इस पेपर को मैं सोल्व करके भी आपको बता दूंगा। तो देखिए, सबसे पहला जो प्रश्न है पोइट्री से है। पहला प्रश्न है, what does shadow mean in the poem a lecture upon the shadow. पहली पहली जो पोइम है a lecture upon the shadow, इसके अंदर शेडो का क्या मतलब है? स्टूडेंट्स, इसका अगर आपको आंसर देखना है तो यूट्यूब पे मेरी और वीडियोज है इस पोइम से रिलेटेड, वहाँ से आप देख सकते हो और आप कमेंट करके भी यानी कि और कोई समस्या है तो मुझसे पूछ सकते हो। तो इम्पोर्टेंट पर्सन है, what does shadow mean, shadow का क्या मतलब है इन द पोइम, पोइम में a lecture upon the shadow, यानी कि पहली पहली जो पोइम है a lecture upon the shadow, उसमें शेडो का क्या मतलब है। और दूसरा जो पर्सन है वो इसी पोइम से है, according to the poet, poet के अनुसार what is the nature of true love, यानी जो ट्रू लव है, सच्चा जो प्रेम है, उसकी क्या प्रकृति होती है। तो ये दोनों person a lecture upon the shadow से है। और सबसे जो इम्पोर्टेंट जो पोइम है, सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट पोइम यही पोइम है, तो इस पोइम को आप अच्छे से लर्न कर लीजिएगा। अब देखिए अगला तीसरा person, what does triumph over death chance and time signify. ये भी अच्छा पर्सन है, ऑन टाइम पोइम से है। What does triumph, triumph मानी विजय हासिल करना, ओवर डेथ मृत्यु पे, चांस अवसर पे, एंड टाइम समय पर, सिग्निफाई मतलब अभिप्राय, कि मृत्यु अवसर और समय पर विजय हासिल करना, इसका क्या अभिप्राय है, ऑन टाइम पोएम के अंदर है। तो अगला क्वेश्चन देखिए students, what guides human souls towards divinity, कि what guides, कौन सी चीज़ है जो हमें गाइड करती है ह्यूमन सोल को, मानवीय जो आत्मा है उसको यानी कि निर्देशित करती है टुवार्ड्स डिवाइनिटी, देवत्व की ओर जाने के लिए। अगला question students, what are mercy, pity, peace and love, कि दया, करुणा, शांति और प्रेम क्या है। What are mercy, pity, peace and love, the divine image से लिया गया है ये क्वेश्चन। ये भी अच्छा प्रश्न है स्टूडेंट्स, आप अच्छे से लर्न कर लीजिए। अगला क्वेश्चन है, why is the bird careless on the fence, कि why is the bird careless, जो पक्षी है वो केयरलेस क्यों है, लापरवाही से क्यों बैठा है, ऑन the fence, चार दीवारी पे। ये जो क्वेश्चन है ये ट्रीज पोइम से यानी कि लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the theme of the poem time and time again. Poem जिसका नेम क्या है, टाइम एंड टाइम अगेन, इसका थीम क्या है, इसकी विषय वस्तु क्या है, इसका सेंट्रल आइडिया क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है what should you do, आपको क्या करना चाहिए when all man doubt you, जब सारे व्यक्ति आप पे डाउट करने लग जाए तो आपको क्या करना चाहिए। ये जो क्वेश्चन लिया है ये इफ नामक पोइम है उससे लिया गया है। अगला क्वेश्चन है what do the tiger and deer stand in the poem for, यानी कि ये जो पोइम है the tiger and the deer, tiger and the deer, इस पोइम में टाइगर और डियर जो है ये किसके लिए आए हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, ये जो नौ पर्सन है ये पोइट्री से लिए गए हैं, अच्छे पर्सन है, आप अच्छे से लर्न कर लीजिए। अगर आपको ये लगता है कि इन क्वेश्चन का हमें आंसर बताया जाए तो आप कमेंट बॉक्स के अंदर ज़रूर लिखिए। अब अगला देखिए नॉन फिक्शन। नॉन फिक्शन के अंदर भी यानी कि आपके कुछ चैप्टर यानी कि है जिससे यानी कि क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो नॉन फिक्शन में पहला जो पर्सन है क्वेश्चन नंबर दस बोल देते हैं, और नॉन फिक्शन में वैसे पहला पर्सन है डज कल्चर मैटर, यानी जो प्रोज जो आपको लगता है उससे भी कुछ इंपॉर्टेंट पर्सन है। और वह पहला पर्सन है वाई डज फॉरेस्टर से, फॉरेस्टर क्या है, लेखक का नाम है, और किसका, डज कल्चर मैटर का, कि फॉरेस्टर क्यों कहता है कि the cultivated people are like, cultivated means शिक्षित लोग जो है वो लाइक किसकी तरह है, ड्रॉप ऑफ इंक, यानी कि ड्रॉप मतलब बूंद, ऑफ इंक यानी जो स्याही की जो बूंद होती है इन the ocean मानी महासागर के अंदर, समुद्र के अंदर, उसके समान है। कहने का मतलब क्या है कि फॉरेस्टर लेखक है वो ऐसा क्यों कहता है कि शिक्षित लोग है वो ओशन के अंदर यानी कि किसके समान है, स्याही की बूंद के समान है, नाम मात्र के हैं। अच्छा पर्सन है स्टूडेंट्स। अगला क्वेश्चन इसी चैप्टर से है, वो है describe the characteristics of a novel, कि नोवेल की आप विशेषता यानी कि लिखिए। अगला क्वेश्चन है इन what veg, किस वे में इज द नोवेल उपन्यास है अकॉर्डिंग टू लॉरेंस, लॉरेंस के अनुसार द बुक ऑफ लाइफ यानी जीवन की पुस्तक है। तो अगला क्वेश्चन है इसी से अगला जो है वो देखिए डिस्कस द टॉपिक, यानी कि डिस्कस कीजिए टॉपिक पे ऑफ डिबेट, यानी जो डिबेट हुई बिटवीन अर्जुन और कृष्णा के बीच, यानी अर्जुन और कृष्णा के बीच यानी जिस टॉपिक पे यानी डिबेट हुई उस पे यानी चर्चा कीजिए इन द भगवत गीता, भगवत गीता में। और ये जो लिया गया है द आर्ग्यूमेटिव इंडियन से लिया गया है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है वो was the Krishna Menon, Krishna Menon यानी कि कौन था, एंड how long, कितना यानी कि लंबे समय तक did he deliver his speech, उसने स्पीच दिया एट द यूएन, यूएन के अंदर। तो स्टूडेंट्स आज की वीडियो में केवल चौदह ही पर्सन है, पूरी यानी कि बुक के मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं लेके आया हूँ। अगर आप चाहोगे कि मैं और क्वेश्चन लेकर के आऊँ इसका यानी कि।